हेलो स्टुएंट्स गुद मॉर्निंग अल अफ्यू तो तुद्या इम गों तु स्टार्ट चेप्टर नंबर टू ऑफ क्लास 12 स्टेट्स पार्ट टू बूक चेप्टर नंबर टू रेंडम वेरिबल एंड डिस्क्रिप्ट्रोबिटरी डिस्ट्यूबिशन स्टुएंट 10 मार्कर चेप्टर नें बॉड के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने लिखा हुआ यह आपको हाइलेट कर रहा हुआ जैसे कि मैं आपको हर एक लेक्चर के स्टार्टिंग में बताता रहता हूं सेक्ष एकलिशन यकर सआसे के नदर बन मार्कर एक संसेंग हूं से मीरा आपकोो टॉल नियुक्टर नच की यह हुए है उसके इंदर मैंने वीडियो लेक्चर्टर्स एक सेंड करूंगा और मैंने आपको नोट्स दी हुई है उसके इंदर मैंने question मेंने किया हुए कि कौन से question इसके इंदर theoretical आ सकते हैं वह मैं आपको lecture के अंदर बता दूंगा ओके चलिए तो आज मैं चालू करने जा रहा हूं exercise 2.1 exercise 2.1 के अंदर आज पर्स मैतल में करने जा लोग वाली मैतल हम लोग देख लेते हैं question अब आपको दिया हुए है उसके अंदर आपको p of x equal to x plus 2 divided by 25 दिया हुआ है जहाँ पर x से जगे आपको अलग-अलग value put up करनी है जहाँ पर x से जगे आपको 1, 2, 3, 4, 5 इस तरह की value रखनी है और उसके बाद आपको उपर दिया हुए heading में check whether the probability distribution is the discrete or not आपको इतना check करके भी answer निचे देना है तो आप district कब होता है कोई भी normal distribution कब district होता है वो मैं आपको बताने वाला हूँ आपको दो टाइप देटा देखे हूँ है continuous and district data तो यह district किस तरह होगा वो मैं आपको sum के अंदर बताने वाला हूँ तो चलिए मुझे जो function दिया हुआ है p of x equal to x plus 2 divided by 25 वाहाँ पे 1 by 1 में x से जगे है पहले में मैंने value रखे हूँ यह x से जगे है 1 तो 1 plus 2 divided by 25 so I got answer with 3 by 25 फिर मैंने रखा हुआ p of 2 उसमें 2 रखा हुआ x से जगे मैंने so 2 plus 2 divided by 25 so I got 4 by 25 p of 3 तो x से जगे मैंने 3 रखा हुआ है 3 plus 2 divided by 25 so I got 5 by 25 उसको मैं जब cut करूँँगा तो मेरा answer आजेगा 1 by 5 एक से जगे मैंने 4 रखा हुआ है 4 plus 2 divided by 25 so 6 by 25 and last one 5 रखा हुआ 5 plus 2 divided by 25 so I got 7 by 25 clear होगे मेरी सभी value put up हो गई चलिए अब जब कभी भी आपको discrete random check करना हो तो उसके लिए formula है sigma p of x equal to 1 यानि आपने sigma की जितनी भी value find out करी ना 1 चले के 5 तक की उन सभी का total करने पर आपका answer अगर 1 आता है तो वह discrete random variable है अगर 1 नहीं आता है तो वह discrete random variable नहीं है तो चलिए यहाँ पर 1 के देके मुझे क्या मिला था answer 3 by 25 2 के लिए मुझे answer मिला था 4 by 25 3 के लिए मुझे answer मिला था 1 by 5 4 के लिए मुझे answer मिला था 6 by 25 और 5 के लिए मुझे answer मिला था 7 by 25 कभी करी बच्चों को doubts होता है तो बच्चे इसको point में भी रखते हैं answer को तो भी चलता है कोई problem नहीं है पर as per अगर हमको अगर अच्छे मार्क लेने बौट की exam में तो मैं तो आपको suggest करूंगा कि आप rational form में नंबर को रखिए बहुत easy है सभी का मैंने LCM ले लिए तो LCM कितना आगे मेरे 25 अब मैंने आपको पहले से method सिखाई हुई है किस तरह से 25 के table में 25 कितने बार में आएगा one time so one 5 यहां पर 6 का 6 और 7 का 7 अब आप सभी का टोटल करें तो आपको answer कितना में उपर का 25 और डिवाट में 25 है so you got final answer will be one तो अगर answer one आ गया तो यह जो है हो क्या है discrete random variable आपको हो सकेगा clear हो रहा है मैं आपको क्या पूलना चला हूं चलिए इसी तरह मेरा second number के सामें जहाँ पर P of X इकल टू 6 minus modulo sign के अंदर आपको दिया हुआ x-7 divided by k और x के आपको 4 टू लेके 10 तक की अलग लग value रखनी है अब आपको मालू है कि जब कभी बाट जब निकाल मुत क्या आजाएगा वो plus 3 हो जाएगा so 6 minus 3 divided by k so 3 by k second में मैंने 5 रखा हुआ है 5 को रखे हमने क्या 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 हुआ हुआ 6 minus 5 minus 7 यानि minus 2 वो जब बाहर आएगा तो plus 2 हो जाएगा so 6 minus 2 divided by k equal to 4 by k as it is minus 6 क्या लिका रहा हुआ है 6 minus 7 so minus 1 बाहर आएगा plus 1 हो जाएगा so 6 minus 1 I got 5 5 k 7 के लिए मैंने सेम करा हुआ है 8 के लिए मैंने सेम प्रोसीजर करी है 9 के लिए और 10 के लिए मैंने सेम प्रोसीजर आपर की होई है चलिए अब मुझे इसके लिए क्या खाना है k की value find out करनी है इस समके अंतर आपको दिया हुआ you have to find the value of k so sigma p of x equal to 1 है up to 10 तक मैं value रहत दूंगा तो p of 4 plus p of 5 plus p of 6 plus p of 7 plus p of 8 plus p of 9 plus p of 10 अब सभी के value value put up की है p of 4 का answer मुझे मिला था 3 by k 4 by k 5 by k 6 by k 5 by k 4 by k plus 3 by k equal to क्या देगा हमारा 1 सभी का मैंने LCM लेड़ा तो क्या आगया मिला k आगया तो उपर के value तो मेरी एदम इसी आ लिए 3 plus 4 7 7 plus 5 12 12 plus 6 18 18 plus 5 18 plus 5 I got I got 23 23 plus 4 27 and 27 plus 3 I got 30 so 30 divided by k equal to 1 I just multiply the value of k into by 1 so k into 1 k so I got final answer will be k equal to 1 by 30 और यहां को मिझे k की value 1 by 30 answer मिल चुका है यहां को मिला हो गया आपको यह भी method चलिया and the last one same method last sum है जिसके अंदर हमको factorial दिया हुआ है P of x equal to k divided by x plus 1 factorial और यहां पर है न हमको दो चीज़े निखालनी है पहले आपको बुला हुआ है you have to find the value of k and next one you have to find the value of P of 1 less than x less than 4 तो जली मैं start करता हूँ तो पहले तो मैंने क्या करा हुआ है xcj के पहले वही value put up करूँगा xcj पहले मैंने 1 रखा हुआ है so 1 plus 1 means 2 का factorial और factorial आपको निकालना आता है value को कहा तक ले जाएंगे हम लोग 1 तक so 2 into 1 I got 2 यानि P of 1 का answer clear है second मैं निकाला हूँ side by P of 2 का k divided by 2 plus 1 यानि 3 का factorial 3 का factorial का निकालना है अब लोग 3 into 2 into 1 so I got 3 2s are 6 6 1s are 6 k by 6 and last one will be P of 3 so 3 plus 1 equal to 4 4 का factorial का आएगा 4 into 3 into 2 into 1 so 4 3s are 12 12 2s are 24 so answer will be 24 clear है चली अब मुझे 3 value मिल गई अब मुझे K की value निकालने के लिए सबसे पहले कौनता formula लगाना पड़ेगा sigma P of X equal to 1 so sigma P of X equal to 1 का मैंने formula लगा है तो P of 1 plus P of 2 plus P of 3 equal to 1 P of 1 का answer मुझे मिला K by 2 P of 2 का answer मुझे मिला था K by 6 और P of 3 का answer मुझे मिला था K by 24 equal to 1 सबका मैंने LCM ले लिए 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 का आगा 24 आजाएगा अब 2 के table में 24 कितने time में आएगा 12 और 12 into K 12 के आजाएगा 6 के table में 24 कितने में आजाएगा 4 बार 4 into K 4 K 24 के table में 24 1 time 1 into K I got K equal to 1 अब 12 plus 4 K 16 K plus 1 K equal to 17 K 24 को मैंने क्या करा हुआ है cross by multiply करा हुआ है So K equal to answer कितना आजाएगा 24 by 7 So यहाँ पर मुझे K की value मिल चुकी है यहाँ फर्स सम मेरा यहाँ पर clear हो रहा है अब उसी के अंतर हम को दूसरी value find out करने का बूला हुआ P of 1 less than X less than 4 यहाँ आपको less than equal दिया हुआ है क्या खले less than दिया हुआ है यहाँ आप 1 और 4 को count करेंगे नहीं तो आप 1 और 4 के बीच की value तो 1 और 4 के बीच में कौन आ रहा है P of 2 और P of 3 आ रहा है So आपको P of 2 की value मिली हुई थो आलरी क्या मिला था K by 6 और P of 3 की value आपको मिली थी K by 24 So K by 6 प्लस K by 24 मैंने क्या करा Again 24 LCM लेडिया है तो 6 के table में 24 के ना आएगा 4K तो 4, 6, 4, 24 आ जाएगा So 4K 24 के table में 24 one time 1 into K So 4K plus K 5K divided by 24 So अब मैं क्या करूंगा मैंने दिखे लिखा हुआ है Put value of K in this हम K के दिखे आप value put up कर देंगे और K के दिखे मुझे क्या मिला था 24 into 7 मिला था So 5 by 24 और K के दिखे मैंने 24 by 17 रखा हुआ है So उपर नीचे 24, 24 cut So I got a final answer will be 5 by 7 Clear होगे आपको ये भी Clear है तो I hope आप सभी को ये 3 ही 3 सम बहुत easy way में clear हुए होगे exam के अंदर board के exam के अंदर two marker sum के अंदर mostly इसी type के sum पूछे जाते हैं तो आप सभी को ये sum बहुत easy way में clear हुए होगे आगी की method मैं आपको next video lecture में आपको बताने वाला हूँ Till then bye and take care